HELLO ALL, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं कि देखेंगे हम कि आप और वो दोनों अभी इस वक्त क्या सोच रहे हो, ठीक है। तो ये हमारे आज का जो रीडिंग का टॉपिक रहने वाला है, ठीक है। और general reading है, Collective Reading है, इस बात का ख्याल रखना है आपको, ठीक है। तो चलो फिर रीडिंग स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। मेरे जो भी व्यूअर्स देख रहे हैं, इनके पर्सन अभी इस वक्त क्या सोच रहे हैं इनके लिए। पहले हम आपके लिए, आपके पर्सन के लिए कार्ड निकालेंगे, उसके बाद आपके लिए कार्ड निकालेंगे, ठीक है। ओके, प्लीज़ गाइड कीजिए, प्लीज़ गाइड कीजिए। जिनको भी मुझसे personal reading लेनी है WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारे डिटेल्स दे दी जाएंगी personal reading से रिलेटेड, ठीक है। सो आप लोग वहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो बुकिंग कंफर्म कराने के लिए, ठीक है। ओके, सो कार्ड्स आ चुके हैं मेरे पास, यहाँ पे इतने कार्ड्स आ चुके हैं मेरे पास। तो देखते हैं क्या क्या कार्ड्स हैं मेरे पास। ऐसे बॉटम ऑफ द डेक है, वाह, एस ऑफ वैंड्स का card, bottom of the deck बहुत ही अच्छा कार्ड आया है आपके लिए। आपके पर्सन की एनर्जीज़ को ये मैंने निकाला है, ठीक है। अब मैं आपकी एनर्जीज़ को निकाल रही हूँ, देखते हैं कि आप क्या सोच रहे हो, ठीक है। तो चलिए, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। जो भी मेरे व्यूवर्स देख रहे हैं ये क्या सोच रहे हैं। ओके, क्लियर नहीं है। ओके, प्लीज़ गाइड मी। जो भी मेरे व्यूवर्स देख रहे हैं इनके, इनकी थिंकिंग क्या है, प्लीज़ गाइड कीजिए। अपने पर्सन के लिए क्या सोच रहे हैं अभी, प्लीज़ गाइड कीजिए। देखते हैं क्या कार्ड्स आए हैं मेरे पास, प्लीज़ गाइड कीजिए।
ओके, प्लीज़ गाइड कीजिए। ओके, सो ज़्यादा कार्ड्स हो गए हैं मेरे पास, अब मुझे नहीं लगता कि अब मुझे ज़रूरत है। आपके लिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड है, बॉटम ऑफ द डेक, ठीक है। तो चलिए देखते हैं दोनों के कार्ड्स। मैंने यहाँ पे दोनों के कार्ड्स निकाल लिए हैं, ठीक। चलो देखते हैं कि आप क्या, आपके पर्सन का क्या यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पर्सन का मुझे नज़र आ रहा है, देखो कार्ड्स, द हैंगमैन का कार्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं देखूँ आपके पर्सन इस रिलेशनशिप में स्टक मुझे नज़र आ रहे हैं। Ten of wands, six of pentacles, four of pentacles, the high priestess, ठीक है। इसको मैं रख देती हूँ इधर ताकि कार्ड्स को मैं और अच्छे तरीके से रख पाऊँ, ठीक है ना। कार्ड्स आपको अच्छे से तरीके से दिख रहे हैं, ठीक है। प्रिंसेस ऑफ सॉर्ड्स, ओके, यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और यहाँ पे मेरे पास फाइव ऑफ वैंड्स का कार्ड है। आपके पर्सन का साइन मैं बता देती हूँ, आपके पर्सन का साइन हो सकता है यहाँ पे टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है मेरे पास, एरीज, लियो, सैज है और जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस है और एरीज, लियो, सैज है। तो सारे ही साइन है, ठीक है। तो कोई ऐसा साइन नहीं है जो कि नहीं है, ठीक। तो चलिए फिर यहाँ पे देखते हैं अब क्या आप सोच रहे हो, ठीक है। तो अब आपके कार्ड्स देखते हैं। यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, ठीक है। यहाँ पे जो है सेवन ऑफ वैंड्स है, six of cups, five of cups, nine of wands, king of pentacles, seven of cups and मेरे पास है यहाँ पे द मैजिशियन एंड है मेरे पास एट ऑफ कप्स, ठीक है। दोनों की फीलिंग्स क्या हैं, तो देखो दोनों ही क्या हो कि इस रिलेशनशिप में दोनों की फीलिंग्स मुझे नज़र आ रही हैं कि आप दोनों ही इस रिलेशनशिप में फंस गए हो, ठीक है। ऐसा फील हो रहा है कि इस रिलेशनशिप में कोई खुशी नहीं मिल रही है। वो जो खुशियाँ थी, वो जो आपको चाहिए था, आपको अपने पर्सन से चाहिए था, वो आपके पर्सन आपको नहीं दे पा रहे हैं और आप ना ही उनको दे पा रहे हो, ठीक है। ऐसी फीलिंग मुझे नज़र आ रही है। यहाँ पे जो कार्ड्स है क्लियर बता रहे हैं कि आपके जो पर्सन हैं, ठीक है, आपके बारे में सोच करके, इस रिलेशनशिप के बारे में सोच करके यहाँ पे एक स्टक हो गए हैं, ठीक है। यहाँ पे स्टकनेस आ गई है। यहाँ पे दोनों की तरफ से मैं देखूँ तो काफ़ी ज़्यादा स्टक मुझे नज़र आ रहे हो, दोनों ही मुझे नज़र आ रहे हो कि इस रिलेशनशिप में एकदम से होता है ना कि इस रिलेशनशिप में आपको क्या करना चाहिए, है ना। तो इस तरह का आपको थिंकिंग आ रहा है, बट मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन हैं, ठीक है, एकदम से इस रिलेशनशिप में स्टक हो गए हैं, ठीक। और यहाँ पे जो है आप भी कहीं ना कहीं इस रिलेशनशिप में वो जो आप स्टैंड लेते हो हमेशा, इनके लिए हमेशा खड़े रहते हो, हमेशा इनके लिए लड़ाई झगड़े, या फिर कोई इनको बोलता है या फिर यही खुद जो है ना बोलते हैं तो आप वहाँ पे ठीक है चुपचाप शांत खड़े रहते हो, आप इनको उल्टा जवाब नहीं देते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है कि आ, आपके पर्सन सोच करके, ठीक है, आपके पर्सन सोच करके यहाँ पे एकदम से स्टक फील कर रहे हैं और आप भी कहीं हद तक यही सोच रहे हो कि मैं क्या करूँ, मुझे इस रिलेशनशिप के लिए अभी स्टैंड लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, मुझे इस रिलेशनशिप में एफर्ट्स डालने चाहिए या फिर छोड़ देना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे मुझे ये नज़र आ रहा है। इसके साथ ही आप मुझे काफ़ी पैशनेट नज़र आ रहे हो, अपने पर्सन से बात करने के लिए उतावले हो रहे हो। आप यहाँ पे यही सोच रहे हो कि कब बात हो जाए, है ना। पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आपकी तरफ से है, आप बात करना चाह रहे हो, आप उनके कॉल का मैसेज का वेट कर रहे हो, आपको ज़रूरत है अपने पर्सन की, आप उनके बिना नहीं रह पा रहे हो, आपकी बे, आपकी बेचैनी में अच्छे तरीके से देख पा रही हूँ। फाइव ऑफ कप्स की कार्ड है, आप यही सोच रहे हो कि पता नहीं कब बात होगी, आएगा भी मेरी लाइफ में कि नहीं आएगा, मुझे मूव ऑन करना पड़ेगा, पता नहीं उसकी लाइफ में कोई और है शायद, है ना। तो इस तरह की फीलिंग आपकी मुझे नज़र आ रही है। आप यही सोच रहे हो यहाँ पे, आप जो है यहाँ पे सोच करके खुद बर्डन ले रहे हो, खुद ज़्यादा परेशान हो रहे हो, यहाँ पे खुद ही इतना ज़्यादा जो है ना बर्डन लेकर के चल रहे हो, ठीक। यहाँ पे खुद के अंदर डर है, आपके अंदर ये भी डर है कि कहीं मेरा पर्सन कहीं कहीं आ, किसी और रिलेशनशिप में ना जाए, उसके पास चॉइसेस हैं, आप ये सोच रहे हो। यहाँ पे ऐसा भी नज़र आ रहा है कि आप आपको या तो पता है कि ये पर्सन के पास चॉइसेस है, आप पूरी तरह से कॉन्फिडेंट हो इस पर्सन के लिए कि हाँ इस पर्सन का किसी और के साथ रिलेशन है, या फिर इसकी शादी की बात चल रही है, जिसकी वजह से जो है ना आप यहाँ पे कंफ्यूज हो कि पता नहीं आगे फ्यूचर में मुझे ये एक्सेप्ट करेगा, मुझे ये प्रपोजल देगा, नहीं देगा, क्या होगा, है ना। तो इस तरह के कार्ड्स आए हैं कि आपकी थिंकिंग ऐसी हो रही है, ठीक है। आप यहाँ पे मायूस हो रहे हो क्योंकि आपके पर्सन का कॉल नहीं आ रहा है, मैसेज नहीं आ रहा, आपकी बात तो बिल्कुल भी नहीं हो रही है, ठीक है। आप यहाँ पे इंतज़ार कर कर के थक गए हो, अपने पास्ट से आप जो है ना बहुत कुछ आपके पास्ट से आपको बहुत कुछ याद आ रहा है, आप उसी के बारे में सोच रहे हो कि।
पास्ट में मेरे क्या क्या हुआ है, ठीक है, और मैंने क्या क्या सीखा है। आपने पास्ट में बहुत कुछ ऐसे आपके सामने पॉइंट्स आए हैं जिससे आपको लगा है कि हाँ शायद ये पर्सन मुझसे शादी नहीं करेगा, मुझे कमिटमेंट नहीं देगा, मैं चाहे इसके लिए कितना भी करूँ लेकिन ये जो है ना मेरे लिए स्टैंड नहीं लेगा। आपके अंदर वो फीलिंग आ रही है, आप यही सोच रहे हो कि शायद ये जो है ना मेरे लिए अभी उतना ज़्यादा स्टैंड नहीं लेगा, ठीक है। मैंने अपना हर एक चीज़ दिया है ना, आपने अपने पर्सन को यहाँ पे वो फीलिंग करवाई है, ठीक है, जो एक माँ अपने बच्चे को करवाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है, आपने इस पर्सन के लिए दुआएं मांगी, आपने बहुत कुछ किया है इस पर्सन के लिए, लेकिन ये पर्सन जो है ना यहाँ पे आपको वो खुशियाँ नहीं दे पाए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप यही सोच रहे हो कि क्या मैं करूँ क्या ना करूँ, है ना। तो यहाँ पे आप मैनिफेस्टेशन करने के बारे में भी सोच रहे हो, हीलिंग करने के भी बारे में सोच रहे हो। आप ये भी सोच रहे हो कि मेरे हीलिंग करने से या मेरी मैनिफेस्ट मैनिफेस्टेशन करने से अगर इस रिलेशनशिप में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो अगर क्लियर हो जाती है तो मैं ज़रूर करूँगी, है ना। यहाँ पे आप हर एक चीज़ करने को तैयार हो। यहाँ मुझे नज़र आता है कि आप अपना पूरा एफर्ट डाल देना चाहते हो इस रिलेशनशिप में। आप किसी से, आपको यहाँ पे एक डर की भावना आ रही है, ठीक है। आप सोच रहे हो कि हाँ मैं करूँगी तो कहीं मेरी फैमिली, कहीं मेरे फादर, है ना, या फिर कहीं मेरे यहाँ पे भाई भी हो सकते हैं आपके जो अभी काफ़ी यंग हैं, ठीक है। आप लोगों में एज गैप हो सकता है आपका और आपके पर्सन में, ठीक है। तो ये मुझे नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे यही सोच रहे हो कि हाँ कहीं मैं उसके लिए अपने फैमिली में या फिर अपने अपने घर में बात करूँ तो पता नहीं क्या रिज़ल्ट आएगा क्या नहीं, बट फिर भी मुझे बात करना चाहिए, है ना। तो आप सोच रहे हो, अपने पर्सन से एक्सपेक्टेशंस लगाए हुए हो, बट आपके पर्सन जो है ना आपको प्रपोजल नहीं दे रहे, कमिटमेंट नहीं दे रहे, उसी के बारे में सोच रहे हो कि पता नहीं कब कमिटमेंट देगा, कब क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है। तो ये मुझे नज़र आ रहा है आपकी थिंकिंग में। उसके साथ ही मैं अगर यहाँ पे देखूँ तो आपके पर्सन का मैंने बताया है कि ये सोच सोच के परेशान हो रहे हैं। यहाँ पे द हैंगमैन की एनर्जी है, यहाँ पे ये पर्सन देख रहे हो टेन ऑफ पेंटिकल्स, यहाँ पे ये पर्सन अपनी फैमिली में ही बिजी है। यहाँ पे ये यही सोच रहे हैं कि मैं क्या करूँ, अपनी फैमिली से बात करूँ, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाऊँ, मैं क्या करूँ। ये पर्सन अपनी मजबूरी दिखा रहे हैं यहाँ पे। ये पर्सन यही सोच रहे हैं कि मैं मजबूर हूँ, मैं इस रिलेशनशिप में आगे बढ़ूँ कि नहीं बढ़ूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। मुझे पता है कि वो मेरा इंतज़ार कर रहा है या कर रही है, ठीक है, लेकिन मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से, मैं अपनी परेशानियों की वजह से मैं इस रिलेशनशिप में इक्वल गिव एंड टेक नहीं कर पा रहा हूँ। मेरा पर्सन मुझसे यही चाहता है कि हाँ मैं उसके साथ इक्वल गिव एंड टेक करूँ, बट मैं यहाँ पे इक्वल गिव एंड टेक नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो आपके पर्सन यही सोच रहे हैं इक्वल गिव एंड टेक करने के बारे में। ये पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि मुझे रिलेशनशिप को अपने प्रोटेक्ट करना होगा, मुझे यहाँ पे अपने रिलेशनशिप पे थोड़ा वर्क करना होगा, मुझे इस रिलेशनशिप को एक एक कहते हैं ना कि काफ़ी प्रोटेक्टिव हैं आपके पर्सन, पॉजिटिव भी हैं और बहुत ही प्रोटेक्टिव भी हैं, अपने अपनी चीज़ों को किसी को हाथ नहीं लगाने देते हैं, ऐसे पर्सन है, बहुत ही पॉजिटिव पर्सन है आपके। और यहाँ पे ये आपको खोना नहीं चाहते हैं। फिर मैं कहूँगी यहाँ पे ये पर्सन आपको खोना नहीं चाहते हैं। ये पर्सन यही सोच रहे हैं कि आ, मैं अपने रिलेशनशिप को खोना तो नहीं चाहता, लेकिन मैं कभी कुछ आ, कर भी नहीं सकता क्योंकि मेरे ऊपर बहुत सारा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। आ, मैं अपने घर की जिम्मेवारियों को छोड़ करके यहाँ पे आ, अपने रिलेशनशिप पे सिर्फ फोकस नहीं कर सकता, ठीक है ना। तो आपके पर्सन जो है ना ये लड़ाई झगड़े है ना इस सारी चीज़ों से बचना चाहते हैं। यहाँ पे ये पर्सन जो है ना ये ये मुझे नज़र आता है कि ये आपके लिए लड़ भी लड़ते भी हैं, झगड़ते भी हैं अपनी फैमिली से या फिर अपने फ्रेंड से। यहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसी बातें निकल के आ जाती हैं जहाँ पे इनको बोलना पड़ता है, ठीक है। तो आपके पर्सन इस लड़ाई झगड़े से ये बचना चाहते हैं, इसलिए ये पर्सन सोच रहे हैं कि मैं क्या करूँ, है ना। तो यहाँ पे मुझे नज़र आता है आपके कार्ड्स में प्रिंसेस ऑफ प्रिंसेस ऑफ सॉर्ड्स का भी कार्ड है। आपके पर्सन को समझ में आ रहा है कि इनको डिसीजन लेना पड़ेगा कुछ ना कुछ, ठीक है। और यहाँ पे द हाई प्रीस्टेस का भी कार्ड है जो कि मुझे बता रहा है कि आपके जो पर्सन है ये सोच रहे हैं किसी से, देखो आपके जो पर्सन है किसी ज्योतिषी से, किसी पंडित से मिलने के बारे में थिंकिंग कर रहे हैं, ऐसा मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ ये मुझे कार्ड्स बता रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि आपके जो पर्सन है आपके साथ रिलेशनशिप में आगे बढ़ना चाह रहे हैं, यहाँ पे मुझे यही नज़र आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पर्सन ये सोच रहे हैं, ठीक है। सो रीडिंग को मैं ख़त्म करूँगी, यहीं पे स्टॉप कर रही हूँ। मिलेंगे हम कल सुबह की रीडिंग में। मुझे पता है कि मैंने बहुत जल्दीबाजी में रीडिंग की है, बट मैं डिटेल में रीडिंग नहीं कर रही हूँ आजकल। सो देखते हैं कल डिटेल में रीडिंग मैं आपको दूँगी, ठीक है। कल डिटेल में रीडिंग सोच रही हूँ कि दूंगी, ठीक है। तो मिलते हैं अगली रीडिंग में। Bye bye.